केल राहुल हाल ही में बांगलादेश में टेस्ट सीरीज जीती भारतिय टीम के कप्तानी राहुल की कप्तानी में भारत ने बांगलादेश को क्लीन स्वीप किया जी हाँ, इतिहास ऐसे ही तो लिखा जाता है आगे जब भी हम इस सीरीज के बात करेंगे तो लोग यही कहेंगे न कि हमने राहुल की कप्तानी में बंगलादेश को उसी के घर में क्लीन स्वीप किया लेकिन इस क्लीन स्वीप के बाद भी केल राहुल पर कई सवाल हैं और ये सवाल ना सिर्फ उनकी कप्तानी पर हैं, बलकि उनकी बैटिंग भी सवालों के घेरे में हैं। खबरें तो यहां तक हैं कि उन्हें श्रिलंका के खिलाफ अगले हपते शुरू हो रही T20 International Series से ड्रॉप कर दिया जाएगा। और आज सिली पॉइंट में हम आकड़ों के जरिये देखेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। क्रिट की दुनिया में मुखिता दो तरह की प्लेयर्स को कप्तान बनाया जाता है। पहले वो जिनका प्रदर्शन बहुत कमाल रहता है। और दूसरे वो जिनकी लीडर्शिप, कॉलिटी, नेक्स्ट रेवल की हो। कुछ उदार्णों के जरिये बात के जाए। तो पहली शर्णी में विराट कोहली और रिकी पॉंटिंग जैसे नाम आते हैं। जबकि दूसरी कटेगरी में माइक बरली और कुछ हद तक और मॉर्गन जैसे लोग आते हैं। इसके अलावा एक और कटेगरी है। कटेगरी उन प्लेयर्श की जो टीम में सिर्फ इसलिए होते हैं क्योंकि वो कप्तान होते हैं। हमारी आपकी मौज लेने के लिए खेली जाने वाले क्रिकेट में भी ऐसे लोग होंगे ही। लेकिन ये बात कम ही लोग सुईकारते हैं कि इंटरनेशनल क्रिकेट में भी ऐसे लोगों की कमी नहीं है। तेमबा बाउमा, टिम पेंट जैसे प्रेयर्स के बारे में कई बार ऐसा कहा गया कि ये सिर्फ टीम में इसलिए हैं क्योंकि ये कप्तान है। अब ऐसा ही केल राहूल के लिए भी कहा जा रहा है। क्यों कहा जा रहा है ये आपको पता ही होगा। क्या हो सकता है कि ना भी पता हो, जलूरी थोड़े है कि सब कोई मेरी तरह क्रिकेट देखता है। हाँ, तो जिनको नहीं पता, वो यह जान लें कि कि एल राहूल ने पिछली 10 टेस्ट पाडियों में सिर्फ दो बार 25 का आकड़ा पार किया है। आखरी बार, वह तीन जन्वरी 2022 को टेस्ट क्रिकेट में 25 के पार गये थे। ओवराल भी उनके आकड़े बहुत प्रभावशाली नहीं है। राहूल ने 45 टेस्ट मैच में सिर्फ 34 की आवरेज से रन मराया है। अफगानिस्तान और वेस्ट इंडीज को छोड़ दें तो राहूल का टेस्ट एवरेज हर देश के खिलाफ 40 के अंदर है। इसी तरह देश और विदेश में खेले गए टेस्ट मैच के आकड़े देखें तो राहूल भारत और विंडीज को छोड़ हर जगा 40 से कम की आवरेज से रन जोड़ते हैं। राहूल को W के हुए 8 साल हो चुके हैं। और इन 8 सालों में वह सिर्फ तीन बार टेस्ट में 30 से उससे ज़्यादा की आवरेज से रन जोड़ पाए। यानि टेस्ट में राहूल कभी भी बहुत रिलाइबल नहीं रहे। राहूल के लिए पूरे सम्मान के साथ मैं यह कहना चाहूंगा कि ऐसे एवरेज वाले दुनिया में बहुत से प्लेयर्स हैं। और इस एवरेज के साथ वह टीम में अंदर बाहर होते ही रहते हैं। जबकि राहूल के साथ उल्टा है। टीम से बहार होना तो दूर वह इस टीम को लीड कर रहा है। टेस्ट क्रिकट में राहूल सीधे तोर पर अनफिट दिखते हैं। उनका एवरेज और अप्रोच दोनों ही किसी काम के नहीं है। राहूल लगातार फेल हो रहा है। 78 पारियों में उनके नाम सिर्फ 20-50 या उससे उपर के स्कोर है। वैसे तो यह उतने बुरे नहीं लगते। पता लगता है कि हर चौती पारी में वह पचास या उससे उपर का स्कोर कर रहे हैं। लेकिन उनका एवरेज तो अलग ही कहानी कहता है। इतने मैच खेलने के बाद भी रहूल का एवरेज रविंदर जडेजा और रवी शांस्त्री जैसे बोलिंग आल राउंडर से भी कम है। क्रिकट के इस फॉर्मेट में तो रहूल अभी तक अपना टेलेंड नहीं ही दिखा पाए है। ठीक ठाक बोलिंग और थोड़ी टफ पिछ आते ही उनका आवरेज जमीन में धह जाता है। और लीडर्शिप क्वालिटी में भी वो बहुत कमाल नहीं कर रहा है। पंजाब किंग्स हो या फिर लखनव सूपर जैंट्स उनकी कप्तानी वाली टीम्स कुछ कमाल नहीं दिखा पाई है। लखनव ने जरूर डेब्यू में वहतर प्रदर्शन किया लेकिन उसका क्रेड़िट गौतम गंभीर के खाते में गया। तो कि गंभीर ने अपनी लीडर्शिप और टेक्टिकल ब्रिलियंस अल्रडी साबित कर रखी है। टेस्ट में राहूल का इस्टगल पीरियड खत्म ही नहीं हो रहा। और इसके बावजूद हमारी टीम मैनेजमेंट ना सिर्फ उन्हें टीम में बनाय हुए है। बलकि गाहे बगाहे उन्हें कप्तानी भी सौप देती है। जबकि इसी टीम में हमारे पास तवाम ऐसे बंदे हैं जिनके पास ना सिर्फ कप्तानी का अनुभव है बलकि उनके आकड़े भी इतने बुरे नहीं है। और वो अन्हें फॉर्मिट्स में टीम इंडिया की गप्तानी भी कर चुके हैं। लेकिन ऐसे प्लेयर्स क्या ही कर लेंगे। होई है वही जो राम रची राखा को करितर्क वड़ावजा का। नमस्ते मैं सूरज हूँ। आप डलन टॉप देख रहे थे आपके लिए प्रीडियो शूट किया था हमाई साथे जतिन ने और यह प्रोग्राम था सिली पॉइंट शुरिया। कर दोटे हैं